दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा चुनाव का ऐलान और चुनाव ऐलान के बाद आज से शुरू हुए नामांकन और इसी के बीच कल आई भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट्स की सूची। मान लें कि हरियाणा की राजनीति पूरे शबाब पर है। इस समय तमाम आप कहीं चले जाएं, चाहे गली में चले जाएं, मोहल्ले में चले जाएं, चौपाल पर चले जाएं, हुक्के पर बैठ जाएं, चाय की दुकान पर चले जाएं, पनवाड़ी के यहाँ चले जाएं, नाई की दुकान पर चले जाएं, आपको एक ही चर्चा मिलेगी और वो चर्चा होगी राजनीतिक। वो चर्चा ये होगी कि इसको मिल गई, इसकी कट गई, अब यहाँ क्या होगा। और इन सब चर्चाओं के बीच तमाम हरियाणा के अंदर आप किसी विधानसभा में चले जाएं, किसी क्षेत्र में चले जाएं, आपको एक बात ज़रूर सुनने को मिलेगी कि बीजेपी से इनकी कट गई है, ये अब मैदान में आ सकते हैं, ये भाजपा को समर्थन देंगे या नहीं देंगे। हालांकि ये जारी रहने वाला आगे भी, क्योंकि अब कांग्रेस की सूची का इंतजार है। संभवतः आज या कल में कांग्रेस की भी लिस्ट आ जाएगी। और जो राजनीतिक सूत्र बता रहे हैं वो ऐसा है कि 90 की 90 विधानसभाओं पर अगर गठबंधन कांग्रेस का हो रहा है तो भी और नहीं हो रहा तो भी प्रत्याशियों का जाएगा। जो मैं आपको बता रहा हूं कि जिन विधानसभा सीटों पर कैंडिडेट्स लगभग आमने सामने हैं, लगभग तय है कि भाजपा के कैंडिडेट का तो ये ऐलान हो गया और कांग्रेस से ये हो सकते हैं, तो फिर वहां और क्या खिचड़ी पकेगी, इस पर नज़र सबकी है। और इन सब के बीच मैं आपके साथ मौजूद हूं दक्षिण हरियाणा की एक महत्वपूर्ण विधानसभा सीट, हरियाणा की राजनीति के अंदर अब एक अपना अलग स्थान रखने वाली विधानसभा सीट, आध्यात्मिक, धार्मिक, राजनीतिक, पौराणिक महत्व वाली विधानसभा सीट पलवल को लेकर। पलवल बिना मात्रा का शहर पलवल, और पलवल जिसके बारे में कहते हैं कि यहाँ पल में बल आता है, पल्लवों का शहर यानी कि तालाबों का शहर पलवल अब राजनीति में कौन सी हलचल कर सकता है। यहाँ पर दो कैंडिडेट दोस्तों आमने सामने हो चुके हैं। कांग्रेस से हालांकि अभी नाम घोषित नहीं हुआ, लेकिन कंफर्म मान करके चलें कि karan singh dalal का नाम तय है पलवल विधानसभा से बतौर कांग्रेस कैंडिडेट। और भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के रूप में यहाँ पर नाम आ चुका है gaurav Gautam का। भारतीय जनता युवा मोर्चा के राष्ट्रीय सचिव हैं, महाराष्ट्र मुंबई के सह प्रभारी हैं और अब कैंडिडेट हैं पलवल से विधानसभा के gaurav Gautam. जब से ये नाम चले और दोनों नाम आए, उसके बाद एक चर्चा शुरू हो गई कि तीसरा कौन, क्या इन दोनों के बीच में सीधा मुकाबला होगा या फिर कैंडिडेट कोई और बीच में भी आएगा, क्या दोनों प्रत्याशियों के बीच आमने सामने की लड़ाई होगी? क्योंकि 2019 के विधानसभा चुनाव में पलवल का चुनाव आमने सामने का था सामने karan singh dalal थे कांग्रेस से और उनके सामने दीपक मंगला थे भारतीय जनता पार्टी से। दीपक मंगला ने उस चुनाव में karan singh dalal को अट्ठाईस हजार से ज़्यादा वोटों से चुनाव हरा दिया 2019 में। 2024 में क्या, क्योंकि हमेशा इतिहास इतिहास की इबारत पर भविष्य लिखा जाता है। जो हरे पलवल का राजनीतिक इतिहास है, अगर आप चुनाव देखें 2014 का, 2009 का, 2005 का, यहाँ चुनाव हमेशा त्रिकोणीय चौकोणीय इस तरह का रहा है। 2014 का विधानसभा चुनाव ही देखें, भारतीय जनता पार्टी से टिकट मिला था दीपक मंगला को, कांग्रेस के कैंडिडेट थे karan singh dalal, भारतीय जनता पार्टी में ही उस समय थे सुभाष कत्याल और इनेलो में थे सुभाष चौधरी। सुभाष कत्याल को टिकट नहीं मिला तो सुभाष कत्याल बहुजन समाज पार्टी का टिकट लेकर चुनाव मैदान में आ गए। इंडियन नेशनल लोकदल से सुभाष चौधरी मैदान में थे। मुकाबला कुछ ऐसा बना कि चौकोणीय तिकोणीय मुकाबला तो हुआ ही, चौकोणीय तक जाने की बात चली और उस चुनाव के अंदर karan singh dalal चुनाव जीत गए लगभग पाँच हज़ार वोट से और दीपक मंगला चुनाव हार गए लगभग पाँच हज़ार वोट से। अब बात 2024 की चल रही है और मैं आपसे कह रहा था और आपसे मैं, मेरा सवाल भी है, मैं आपसे पूछ भी रहा हूं कि अब 2024 में क्या क्या ये चुनाव आमने सामने का सीधे सीधे चुनाव होगा और या फिर अभी कोई तीसरा कौन, जो मैंने आपसे कहा था इसके अंदर कोई झोल आ सकता है, कोई कैंडिडेट और सामने आ सकते हैं। तो मैं आपसे चर्चा करता चलूँ। हालांकि कहने के लिए तो यहाँ पर जो दो गठबंधन और बच जाते हैं, अगर आम आदमी पार्टी का कांग्रेस से गठबंधन हो रहा है तो फिर आप मान करके चलें कि पलवल में कांग्रेस का ही कैंडिडेट होगा, आम आदमी पार्टी उस पिक्चर में नहीं होगी। अब बात आ जाती है एक गठबंधन तो दुष्यंत चौटाला और चंद्रशेखर आज़ाद यानी कि रावण की पार्टी का, दुष्यंत चौटाला की पार्टी जेजेपी और रावण की पार्टी एएसपी आज़ाद समाज पार्टी, इन दोनों का कैंडिडेट के तौर पर अगर देखें तो हरित बैंसला का नाम सामने आ चुका है एएसपी के बतौर कैंडिडेट। लेकिन राजनीति के अंदर टिकट मिलना कटना कोई छोटी बात नहीं है, चलता रहता है। बड़ी बड़ी दिग्गज पार्टियों के भी कैंडिडेट बदल जाते हैं। दूसरी तरफ बहुजन समाज पार्टी और इंडियन नेशनल लोकदल का अलायंस, इस अलायंस से अभी तक कोई कैंडिडेट सामने नहीं आया। जो मैं आपको बता रहा था, सुभाष चौधरी ने अपने समर्थकों की बैठक बुलाई हुई है सात तारीख को, सात सितंबर को सांची ग्रीन में बैठक करेंगे। उनके ही परिवार से हैं पवन भड़ाना, पार्षद हैं नगर परिषद के। मेरी अभी उनसे टेलीफोनिक बात हो रही थी तो कह रहे थे भैया बैठक में बैठा हूँ, मीटिंग में हूँ। मीटिंगों के दौर चल रहे हैं, बैठकों के दौर चल रहे हैं। राजनीतिक हवाएं कुछ ऐसा संकेत दे रही हैं कि अब की बार बाबू कल्याण सिंह परिवार से, यानी कि चौधरी कल्याण सिंह परिवार से, चौधरी कल्याण सिंह का नाम राजनीति में किसी परिचय का मोहताज नहीं है। दिवंगत चौधरी कल्याण सिंह दो बार विधायक रहे पलवल के, जेल मंत्री, आवास मंत्री के पद तक पहुंचे। उन्नीस सौ बयासी से सत्तासी की सरकार में वो मंत्री हुआ करते थे।
चौधरी कल्याण सिंह के निधन के बाद उनकी राजनीतिक जो विरासत थी उसको संभाला सुभाष चौधरी ने, और उस राजनीतिक विरासत के राजनीतिक वटवृक्ष के अब कई शाखाएं हैं। सुभाष चौधरी हैं, पवन भड़ाना है, महेंद्र भड़ाना है, और भी कई नाम हैं। सचेंद्र भड़ाना है, रणदीप भड़ाना है, मयंक चौधरी हैं, तमाम नाम और भी हैं। अब नाम चल रहा है कि इन बताया जाता है कि परिवार की आपस में कोई बैठक भी हुई है और उस बैठक के अंदर कभी बात आई सुभाष चौधरी की, कभी बात आई पवन भड़ाना की। दोनों में से कौन कैंडिडेट, क्या कोई चुनाव की तैयारी करेगा भी या फिर जनता के बीच केवल शिगुफा छेड़ रहे हैं? राजनीतिक हवाएं बता रही हैं जो मैं आपको बता रहा था कि इस परिवार से कोई आदमी चुनाव मैदान में हो सकता है। वो सुभाष चौधरी होंगे या वो पवन भड़ाना होंगे, ये भी आने वाले दिनों में एक दो दिन में क्लियर हो जाएगा। होंगे भी या नहीं होंगे ये भी तय हो जाएगा। होंगे तो कौन सी पार्टी से ये भी सामने आ जाएगा। अब बात आ जाती है सुभाष कत्याल की। सुभाष कत्याल हरियाणा के खांटी नेता हैं, हरियाणा के खांटी नेता, बड़े पंजाबी नेता हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में भी वो भारतीय जनता पार्टी से टिकट की मांग की थी, टिकट नहीं मिला था, पार्टी में रहे। 2019 से 2024 के बीच में सुभाष कत्याल की जो टीस है वो कई बार कहते हैं कि उन्हें जो मिलना चाहिए था, उनका जो राइट था या उन्हें जो दायित्व मिलने चाहिए था वो पार्टी में नहीं मिले। खैर, सुभाष कत्याल के बेटे राजीव कत्याल पार्टी में, भारतीय जनता पार्टी में सक्रिय हैं, पार्टी के जिला उपाध्यक्ष हैं। ये जो टिकट वितरण हुआ, राजनीतिक सूत्र बताते हैं कि इसके अंदर राजीव कत्याल का नाम भी था। अब राजनीतिक चर्चाएं कुछ ऐसी हैं कि सुभाष कत्याल पर भी उनके जो समर्थक हैं, उनके जो नज़दीकी लोग हैं, उनका प्रेशर है, वो भी कह रहे हैं। और राजनीति के अंदर एक बात चलती है कि जो चुनावी राजनीति है, पुरानी कहावत है, जो लड़ता है वही जीतता या हारता है। और सुभाष कत्याल पर भी उनके समर्थक, उनके जो शुभचिंतक हैं, उनके चाहने मिलने वाले हैं, वो कंटिन्यू इस प्रकार की बातें पहुंचा रहे हैं। अब फैसला क्या, जो मैंने आपसे कहा था कि क्या 2024 का चुनाव आमने सामने सीधे सीधे karan dalal वर्सेस gaurav gautam और या फिर तीसरा कोई और, तीसरा कोई और तो तीसरा कौन, सवाल आप पर छोड़ करके जा रहे हैं। क्या ये लड़ाई आमने सामने की होगी पलवल की, और या फिर बाबू कल्याण सिंह के परिवार से इस चुनावी माहौल को तिकोना बनाएगा कोई सदस्य? क्या सुभाष कत्याल या उनके पुत्र में से भी कोई चुनावी मैदान में उतर सकते हैं? अगर बाबू कल्याण सिंह के परिवार से कोई मैदान में आता है तो फिर कौन, सुभाष चौधरी या पवन भड़ाना? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।